सिनिमा जिसे मोशन पिक्चर या फिल्म के रूप में जाना जाता है आज मनुरंजन का सबसे बड़ा साधन है आज सिनिमा हम भारतियों के जीवन का अभिन अंग बन गया है नौड़ा स्थित मारवा स्टूडियो में सोलवा ग्लोबल फिल्म फेस्टिवल की शांदार शुरुवात हुई भारती संस्कृति के अनुसार द्वी प्रजुलन और गणेश वंदना के साथ कारिक्रम के शुरुवात की गई कारिक्रम में मीडिया, टीवी और फिल्म जगत से जुड़े देश विदेश से अतिती गड़ ने अपने उपस्तिती दर्श कराई जिसमें डॉक्टर संदीप मार्वा, प्रेजिडेंट, ICMEI, चांसलर, AEFT, उनिवर्सिटी अफ मीडिया और आर्ट्स, केपाया रोडरीक्स, गोंजलेज, अमबेस्टर अफ वेनेशुएला, डॉक्टर अमार अब्दुल हामेद, खादर, अमबसी अफ इराग, कोनार्ड न रिनोड डिरेक्टर, त्रिलोक मलिक, फिल्मेकर अफ यूएसे, पहलाज निहलानी, रिनोड फिल्म प्रेडियूसर मौझूद रहे, कारिक्रम में वपस्ते सभी अतितिगण को पुश्प गुच्छ भेट कर उनका स्वागत किया गया, ICMEI के संस्थापक, डॉक्टर संदी प्रेडियूसर पहलाज निहलानी ने बताया, कि इंडोस्ट्री में कैसे अपनी पहचान बनाएं, और उन्होंने अपनी फिल्म इंड़स्ट्री की जरनी भी साज़ाएं, कारिगर में महात्मा गांधी को ट्रिब्यूट देने के लिए महात्मा गांधी फोरम पोस्टर रिलेज्ट किया गया, बतादें कि इस फेस्टिवल में हिंडी सिनिमा सम्मान समार हो, 2023 अवोर्ट सेरेमनी भी रखी गई, जिसमें कलकारों को अवोर्ट दे कर सम्मानित किया गया असिफ रजा खान को इंडिया जॉर्जिया फिल्म एंड किल्चरल फोरम और हिंदी सिनेमा अवोर्ड से समानित किया गया इस कारिक्रब में हिंदी सिनेमा रत्न की उपादी से सुखवंत धड़ा जी को हिंदी सिनेमा गौरफ की उपादी से समानित किया गया लशाजब परिद जे को हिंदी सिनमा समर्थक उपादी से सम्मानेत किया गया पहलाज नहलानी को हिंदी सिनमा भूशन की उपादी से सम्मानेत किया गया कारिक्रम में प्रश्न उत्तर का सत्र भी रखा गया जिसमें स्टूडेंट्स ने अतितियों से प्रश्न पूछे और इसके जबाब पाए इस कारिक्रम के दूसरे हॉल में वेनेजवेला की फिल्म दा इनर ग्लो की स्क्रीनिंग भी की गई कारिक्रम में स्कूल अफ हॉस्पिटैलिटी एंड टूरिजम के स्टूडेंट्स द्वारा इराक, वेनिशवेला, खाना, जॉर्जिया के स्वाधिस्ट व्यंजन तयार किये गई जिसके अम्बैस्टर द्वारत जम कर तारिफ की गई बता दें के आट गैलरे में पेंटिंग एक्जिबिशन का उत्खाटन डॉक्टर संदीप मारवा और अतिथियों द्वारा किया गया उपस्ति सभी अतिथियों को डॉक्टर संदीप मारवा द्वारा मोमेंटो देकर सम्मानित किया गया कारिक्रम के अंत में उपस्ति सभी अतितिगन डॉक्टर संदीप मारवा और स्टुडेंट्स को अशोग त्या की द्वारा धनिवात क्या पन किया क्या एकर भीडाओ को पुझान में पेस्ट का अष्वाइब फेफिंस फेंसाल čा जौक्स स५ट अवर पडिल्स वेस्ट अदिएल्स। अन्ने ट्वेस्ट है वेस्टिक्ष़ अश्ति एंट अब्स्तिध मारवा धनिवेश्दंट अवेस्टीब्स अव्टीव इसका अवेस सेलाख एका झाल्ज बटेगित राम सब्गत मैं सभूल पाजाश्थ sisters अिस्द मैंना च्तुर चटारिंज के रि ऴॉर下 आटirstर चिज्चर वाड्तिस है उनश jeste रिंसा मैं पलीज कर दे अं fils हूँय हैं हैं Оп SE域 अपन आफंवे हूघहा कि अबाद सो समनस dużo झार फ उनस अपया की मिने ने हैं हैं काया बार है कि वीमिनेंस आब इस उती को सार वने हैं beyond to the whole world. All the invitation that it has made to celebrate our oamed CFI venezolanos. Especially on behalf of the government of President N. Maduro Moros, and extending our gratitude to be invited in Venezuela every moment and every time to present their films here in India. झाली वेसे वेरा अभन nuestro country, presaुअ।ूब मुईसियादी के रेता ह 중요 city. लेरा हमसी मुईसी प्यू躁 रपन थToceptंगा अभने वेराonsगी वेरा सील. एंजल में खं़ खंब cela 睡厲害 एन फिजkopारथ मेंकल को हम ख rozp हर छंब एंब नाफ ? जमeseं घंजा को कि एंगो त1 जाफ यसादा उन्स आ कि भी हम अ है की टंव शाम professionals Привет मैं नाइस लि辙 एंदी सकता की और उनुकरो फणक ऐJI भू जए उसमें kw 2007 आ खिए जो फसका मैं झाल झाल यही निजस के इनको उर चाहलवड कोई यहीं बिल्ड़ भी टाम जो एन परिए उल्ज को लाइंग जो निए भी है। ह्बट्डूजीन देत saving is a great on our and privilege to be able to represent Georgia Embassy of Georgia is festival in the other this year we are here to present one of the best movies of the modern Georgian movie we are here to promote our cinema and we are we are also here to promote a further development of bilateral cooperation between Georgia and India in the field of cinema, to boost further cooperation between Indian and Georgian directors, filmmakers, film producers, actors, actresses, so we are here to boost this cooperation. I must say, India is a very beautiful country, rich in several cultures. And it's something that I know the movie industry here is doing well to project. And I know Indian actors, I don't know, one way or the other, you go the extra mile, especially with the singing and dancing. I keep asking myself, is it that all actors must be good to sing, you know, good in singing and must be good dancers? This is the extra plus that makes India actors, let's say, exceptional. You know, when it comes to Europe, you know, just acting, but in the end, you do well to project your culture, the singing and the dancing. And one thing I love is how emotionally you connect to your acts, which, you know, audience behind the screen also gets to feel this sensational moment. And I'd like to commend the organizers of this program for organizing such a wonderful program like this. And I must say, the 16th edition, you've really come far. And I would urge you all to embrace your own, appreciate your work, because the world really loves. As well as modern establishment, how do you think this event is going to play out? Well, we are absolutely in 2023, which means we are state of art. As far as our planning is concerned, our execution is concerned, our equipment is concerned, our students are concerned. And the topics which we are discussing in this festival, they are absolutely state of art. And when it comes to traditional, yes, we are primitive in our thinking somewhere. We want that our emotions should be respected, elders should be given a due respect, youngsters must be promoted. And that's what I believe in. And not only Global Film Festival, but every event will mark these things continuously and every time. And in every festival, we have one byline, which is called love, peace and unity through art and culture. So you can well imagine, we are a judicial mix of the primitive ways of India and the latest and the current and the state of art ways of India. Well, I'm very happy that today we have inaugurated the 16th Global Film Festival NOIDA 2023. That proves our status, that proves our caliber, our capacity, our capability and our ways of doing things. Not many people could actually take festivals to that height. Many people tried to get into a festival in the last 16 years, but they could not even conduct their second, third or fourth edition of the festivals. Festivals are the biggest and the best platforms to highlight the cinema and cinemas are the best ambassador of culture of any country. I'm very happy that today we had this morning people from Venezuela, which is also a focused country this time. Three films are going to be shown in three days. Then we had today people from Iraq, Iran. We had people from USA, Ghana and Jorjio. Do you feel this event is playing for the budding eyes? You are just starting to play with it. I feel that the enthusiasm, which is Sandeep Marwajji and the whole team, that is so positive. whenever I come here, it just radiates the energy. You can feel it in the auditorium. So I guess those students, who are learning, I guess they are very lucky. So that way it's going to help. It's going to help so many people to live and learn, it is definitely going to help them. I think it's going to help them. I think it's going to help them. है अब तो यहां से हुआ कि 70 कंट्री जो है उनके साथ M.O.U. साइन कर चुकी है और यहां पे फिल्में जो ना दिखाई जाएगी मेरे गाल से यह एच्विमेंट जो है पैरलल टू गॉवर्मेंट है जो आगे चलके हिंदी सिनेमा या नेबर कंट्री की जो सिनेमा है वो लो यहां का कल्चर वहां वहां का कल्चर यहां पे जो लोगों के करीब आएगा समझे गए इंडियन सिनेमा की वैल्यूज क्या है और बाहर की कंट्री की कंपेरिसन में हम लोग कैसे फिल्में बनाते हैं यहां आगे हम कैसे बनानी चाहिए तो एक उसे का जब तक एक्षे नह नहीं होगी तो सिनेमा आगे बर नहीं सकती है